हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ansari study classes में। तो आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ इतिहास, स्टार्टिंग से पढ़ाने वाला हूँ। तो इतिहास, इतिहास के तीन भाग होते हैं। पहला हो गया प्रागैतिहासिक काल, मतलब इतिहास तीन भाग में पढ़ा जाता है। पहला प्रागैतिहासिक काल, और दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल, और तीसरा ऐतिहासिक काल। अब ये जानते हैं कि प्रागैतिहासिक काल में कौन-कौन काल पढ़ते हैं, आद्य ऐतिहासिक काल में कौन-कौन पढ़ते हैं, और ऐतिहासिक काल में कौन-कौन काल पढ़ा जाता है। चलिए उसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों प्रागैतिहासिक काल पहला, तो प्रागैतिहासिक काल में जो हम लोग पढ़ते हैं वो पहला पढ़ते हैं, मतलब चार, उसमें चार भाग है, मतलब पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल। यानी कि प्रागैतिहासिक काल में हम लोग इन चार भागों को अध्ययन करते हैं। अब चलते हैं दूसरा भाग के बारे में जानते हैं। तो दूसरा भाग है आद्य ऐतिहासिक काल, और इसके चार भाग हैं। इसके चार भाग हैं। इसमें इसके चार भाग में कौन-कौन है? तो पहला है सिंधु सभ्यता, दूसरा है कांस्य युग यानी कि कांस्य युगीन कांस्य काल, और तीसरा जो है वो है हड़प्पा सभ्यता, और चौथा है ऐतिहासिक काल। यानी कि आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हम लोग इस चार भागों को अध्ययन करते हैं। और आगे बढ़ते हैं, और आगे है जो ऐतिहासिक काल यानी कि इतिहास का तीसरा भाग है। तो ऐतिहासिक काल में हम लोग जो है यानी कि पांच भागों का अध्ययन करते हैं। और पहला है प्राचीन काल, पहला क्या है प्राचीन काल, और दूसरा है मध्यकाल, यानी कि पहला प्राचीन काल, दूसरा मध्यकाल, और तीसरा आधुनिक काल, और चौथा जो है वो नेहरू काल, और पांचवा जो है विश्व। यानी कि ऐतिहासिक काल में हम लोग जो है कि पांच भागों का अध्ययन करते हैं, प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल, नेहरू काल और विश्व। और आगे मैं आप लोगों के नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इन सब कालों में मतलब कब से स्टार्ट होता है, किस में क्या पढ़ना है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।